Hello everyone, welcome to my channel Kids Dreams Achiever. आज के वीडियो में मैं आपके साथ यूकेजी क्लास के मैथ सब्जेक्ट का वर्कशीट शेयर करने वाली हूँ, जिससे बच्चों के आने वाले एनुअल एग्जाम्स के प्रिपरेशन में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। जैसा कि हम जानते हैं कि अब तक बच्चों को हंड्रेड तक numbers name, missing numbers, circle the smallest, circle the biggest, ascending order, descending order सब कुछ करा दिया गया है। तो उसी से रिलेटेड ये वर्कशीट है। तो शुरू करते हैं वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, write the numbers name of the following numerals. यहाँ पर जो न्यूमरल्स दिए गए हैं बच्चों को उनके नंबर नेम्स लिखने हैं। तो फर्स्ट है सेवेंटी सिक्स, तो इस तरह से लिखेंगे S E V E N T Y seventy six. Fifty F I F T Y fifty. Thirty four T H I R T Y thirty four. Fifteen F I F T double E N fifteen. Ninety nine N I N E T Y ninety nine. Question number two है डेज नेम। बच्चों को डेज नेम भी सिखा देते हैं, तो उन्हें यहाँ पर डेज नेम लिखना है। तो सबसे पहले आएगा Monday, Tuesday T U E S D A Y Tuesday, Wednesday W E D N E S D A Y Wednesday, Thursday T H R U S D A Y Thursday, Friday F R I D A Y Friday, Saturday S A T U R D A Y Saturday, Sunday. Question number three, write the numbers from seventy one to hundred. बच्चों को यहाँ पर सेवेंटी वन टू हंड्रेड तक नंबर्स लिखने हैं, तो इस तरह से लिखेंगे seventy one, seventy two, seventy three, seventy four, seventy five, seventy six, seventy seven, seventy eight, seventy nine, eighty, eighty one, eighty two, eighty three, eighty four, eighty five, eighty six, eighty seven, eighty eight, eighty nine, ninety, ninety one, ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six, ninety seven, ninety eight, ninety nine, hundred. Question number four है, what come just after, before and between. बच्चों को यहाँ पर after, before and between number लिखना है। तो सिक्स का आफ्टर नंबर हो जाएगा सेवन, ट्वेंटी का आफ्टर नंबर हो जाएगा twenty one, after number means बाद वाला नंबर, तो फोर्टीन के बाद आता है फिफ्टीन, नाइन्टी नाइन के बाद आ जाएगा हंड्रेड। नेक्स्ट है बिफोर नंबर, सिक्सटी सिक्स के पहले कौन सा नंबर आता है, sixty five, forty nine, सेवेंटी एट के पहले आ जाएगा सेवेंटी सेवन। फिर है बिटवीन नंबर twenty six and twenty eight का बिटवीन नंबर है twenty seven, thirty eight and forty का बिटवीन नंबर है thirty nine, ninety four, ninety five, ninety six. Next है put greater than, smaller than and equal in the box. यहाँ पर greater than, smaller than and equal का साइन लगाना है। तो बच्चों को हम इसमें क्रोकोडाइल मेथड से सिखाएंगे कि क्रोकोडाइल हमेशा बिग नंबर की तरफ मुंह खोलता है। तो देखेंगे कि इसमें से बिग नंबर कौन सा है, तो फोर्टीन और थर्टीन में बिग नंबर है फोर्टीन, तो क्रोकोडाइल इधर मुंह खोलेगा। नाइनटीन एंड हंड्रेड में हंड्रेड बिग है तो क्रोकोडाइल इधर मुंह खोलेगा। सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स इक्वल है तो यहाँ पर इक्वल का साइन लगा देंगे। ट्वेल्व एंड एट में ट्वेल्व बिग है तो क्रोकोडाइल इधर मुंह खोलेगा। नाइनटीन एंड ट्वेंटी में ट्वेंटी बिग है तो क्रोकोडाइल इस तरफ मुंह खोलेगा। फोर्टी एंड फिफ्टी में फिफ्टी बिग है तो क्रोकोडाइल फिफ्टी की तरफ मुंह खोलेगा। टेन एंड फाइव में टेन बिग है तो क्रोकोडाइल टेन की तरफ मुंह खोलेगा। सेवेंटी एंड सेवेंटी एट में सेवेंटी एट बिग है तो क्रोकोडाइल सेवेंटी एट की तरफ मुंह खोलेगा। फिफ्टी एंड थर्टी में फिफ्टी बिग है तो क्रोकोडाइल फिफ्टी की तरफ मुंह खोलेगा। एंड थर्टीन एंड थर्टी नाइन में थर्टी नाइन बिग है तो क्रोकोडाइल थर्टी नाइन की तरफ मुंह खोलेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है फिल इन दी ब्लैंक्स। यहाँ पर बच्चों को टेंस एंड वंस को प्लस करके यहाँ पर लिखना है। तो two tens equal to twenty, twenty plus four twenty four. Seven tens plus three ones, seven tens equal to seventy plus three seventy three. Six tens equal to sixty, sixty plus three sixty three. Nine tens equal to ninety, ninety plus five ninety five. Eight tens equal to eighty, eighty plus seven eighty seven. Four tens equal to forty, forty plus four forty four. Question number seven है सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर. बच्चों को यहाँ पर स्मॉलेस्ट नंबर को सर्कल करना है। तो यहाँ पर देखेंगे कि सबसे स्मॉल नंबर कौन सा है। तो काउंट करने पर जो नंबर सबसे पहले आता है, जब हम वन से हंड्रेड तक में काउंट करते हैं तो जैसे जैसे नंबर आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे बिग होते जाते हैं। तो इसमें से हम जब काउंट करेंगे तो जो सबसे पहले आएगा वो स्मॉलेस्ट होगा। तो इसमें से जब हम वन से काउंट करेंगे तो सबसे पहले आएगा टू, टू आता है तो टू यहाँ पर स्मॉलेस्ट है तो इसमें हम सर्कल कर देंगे। थ्री सिक्स नाइन सेवनटीन में सबसे पहले काउंट करने पर कौन सा आता है, थ्री आता है तो ये स्मॉलेस्ट है। Twenty five eleven twelve thirty four में जब हम काउंट करेंगे तो सबसे पहले काउंटिंग में सबसे पहले कौन आता है, एलेवन आता है, तो यहाँ पर एलेवन स्मॉलेस्ट है तो इस पर सर्कल कर देंगे। Thirty six nineteen forty four twenty six में काउंट करने पर सबसे पहले नाइनटीन आता है। ऐसे भी हम माइंड में भी सोच सकते हैं कि जब हम काउंटिंग वन टू हंड्रेड तक करते हैं तो सबसे पहले कौन सा आता है, नाइनटीन आता है, उसके बाद ट्वेंटी सिक्स आता है, उसके बाद थर्टी सिक्स, फिर फोर्टी फोर। तो सबसे पहले यहाँ पर नाइनटीन आता है तो नाइनटीन स्मॉलेस्ट है।
Ninety five, sixty six, twenty three, seventy five में काउंट करेंगे तो सबसे पहले ट्वेंटी थ्री आता है, तो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री स्मॉलेस्ट है। क्वेश्चन नंबर एट है सर्कल द बिगेस्ट नंबर। यहाँ पर बच्चों को बिगेस्ट नंबर को आइडेंटिफाई करके सर्कल करना है। तो यहाँ पर सिक्सटी थ्री और एटी नाइन में कौन सा बिगेस्ट है, तो बच्चों को इसमें हम इस तरह से बताएंगे कि काउंट करने पर जो नंबर बाद में आता है वो बिगेस्ट होता है। जैसे जब हम काउंटिंग करते हैं तो पहले सिक्सटी थ्री आता है और बाद में एटी नाइन आता है, तो एटी नाइन यहाँ पर बिगेस्ट है। उसी तरह से थर्टी सेवन एंड ट्वेंटी थ्री में काउंट करने पर पहले ट्वेंटी थ्री आता है और बाद में थर्टी सेवन आता है, तो जो नंबर बाद में आता है वो बिगेस्ट है। नाइन्टी नाइन एंड नाइन में नाइन्टी नाइन बिगेस्ट है। सेवेंटी एट एंड एटी सेवन में कौन सा नंबर बाद में आता है, एटी सेवन बाद में आता है, तो एटी सेवन यहाँ पर बिगेस्ट है। फिफ्टी सिक्स एंड फोर्टी एट में फिफ्टी सिक्स बिगेस्ट है। सेवनटीन एंड सेवेंटी नाइन में seventy nine biggest. Question number nine है tick the correct number name. यहाँ पर नंबर के दो नंबर नेम्स दिए गए हैं और बच्चों को करेक्ट नंबर नेम के ऊपर टिक करना है। जैसे यहाँ पर फोर्टी सिक्स है तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट नंबर नेम कौन सा है, तो यहाँ पर देखेंगे F O R T Y forty six या F O U R T Y forty six. तो यहाँ पर F O R T Y forty S I X six correct है, तो इसके ऊपर टिक कर देंगे। उसी तरह से फिफ्टी एट यहाँ पर है E I G H T Y eighty, F I V E five, F I F T Y fifty, E I G H T fifty eight, ये करेक्ट है तो इसके ऊपर टिक कर देंगे। उसी तरह से यहाँ पर eighty nine, E I G H T Y eighty, N I N E nine, ये करेक्ट है तो इसके ऊपर टिक कर देंगे। नंबर टेन है डू एडिशन. यहाँ पर पिक्चर्स दिए गए हैं और बच्चों को काउंट करके यहाँ पर लिखकर और सबको फिर से एक बार टोटल काउंट करके यहाँ पर आंसर लिखना है। तो यहाँ पर काउंट करेंगे one two three, one two three four, फिर सबको एक साथ काउंट करेंगे one two three four five six seven, three plus four seven. उसी तरह से यहाँ पर है one two three one two और फिर सबको एक साथ काउंट करेंगे one two three four five, three plus two five. Next one two three four five, one two three four, one two three four five six seven eight nine. तो इस तरह से आज के वीडियो में हमने यूकेजी क्लास के मैथ सब्जेक्ट का वर्कशीट देखा। इस वीडियो में जितने भी वर्कशीट्स मैंने आपके साथ शेयर किया उसके पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहाँ से उसका जेरोक्स निकलवा कर इन वर्कशीट्स की बच्चों को घर पर आप प्रैक्टिस करवा सकते हैं। आई होप वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।